Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं शारीरिक शिक्षा के इतिहास से related MCQ questions chapter wise बना रही हूँ, जो यह शारीरिक शिक्षा के इतिहास से रिलेटेड एमसीक्यूज का पार्ट टू वीडियो है। एंड दोस्तों, यदि आप फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, किसी भी स्टेट के TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs questions के बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। और जो मैं यह चैप्टर वाइज एमसीक्यूज क्वेश्चंस का सीरीज बना रही हूँ उसका प्रैक्टिस डेली बेसिस पे करते रहिए। तो दोस्तों चलिए चलते हैं प्रश्नों की तरफ। तो क्वेश्चन है कि Netaji Subhash national institute of sports कहाँ स्थित है? जैसा कि इसको आप सबको पता है, यह पटियाला में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में पटियाला के मोती बाग पैलेस में हुआ था। ठीक है, और किस लिए हुआ था? यह कोचों को प्रशिक्षण देने के लिए और राष्ट्रीय टीमों को प्रशिक्षण देने के लिए स्थापना हुआ है। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान की स्थापना पटियाला में किसने की थी? तो किसने की थी दोस्तों? डॉक्टर के एल श्रीमाली के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? के एल श्रीमाली के द्वारा, यानी कि एडहोक इंक्वायरी कमेटी की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था। ठीक है, डॉक्टर एल श्रीमाली के द्वारा। और इन्हीं के द्वारा सात मई उन्नीस सौ इकसठ को पटियाला में एनएसएनआईएस यानी कि Netaji Subhash national institute of sports की स्थापना किया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों इसका संचालन साई के द्वारा यानी कि भारतीय खेल प्राधिकरण यानी स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शारीरिक फिटनेस कार्यक्रम का शुभारंभ किस सन में किया गया? ठीक है, राष्ट्रीय शारीरिक फिटनेस कार्यक्रम का शुभारंभ किस सन में किया गया? तो यह उन्नीस सौ उनसठ साठ में किया गया। ठीक है, यह उन्नीस सौ उनसठ साठ में किया गया राष्ट्रीय शारीरिक फिटनेस कार्यक्रम का शुरुआत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शारीरिक योग्यता परीक्षा पुरुष वर्ग में कितने वर्ग में ली जाती है? तो यह चार वर्ग में ली जाती है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शारीरिक योग्यता परीक्षा महिला वर्ग में कितने वर्ग में ली जाती है? तो यह तीन वर्ग में ली जाती है। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विश्वविद्यालय को स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है? तो यह कहा जाता है Lakshmibai national college of sports को। किसको कहा जाता है? Lakshmibai national college of sports को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी में विजेता टीम को कितनी धनराशि दी जाती है? तो दोस्तों जैसा कि माका ट्रॉफी यानी मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय, सर्वश्रेष्ठ विजेता विश्वविद्यालय को दिया जाता है और यह उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में, छप्पन संतावन में शुरुआत किया गया। और दोस्तों पहले इसमें 10 लाख विजेता टीम को दिया जाता था, बट अब 15 लाख दिया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय खेलकूद परिषद की प्रथम शाखा किस सन में बेंगलोर में बनाई गई? तो यह 1978 में इसकी प्रथम शाखा बेंगलोर में बनाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान में अखिल भारतीय खेलकूद परिषद की शाखा किस स्थान पर है? तो वर्तमान में इसकी शाखा औरंगाबाद में है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट है पंजाब स्टेट ओलंपिक एसोसिएशन के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो इसके पहले अध्यक्ष थे एच एल गैरेट। ठीक है, एच एल गैरेट। एंड दोस्तों स्वतंत्रता के बाद इसके पहले अध्यक्ष पूछेगा तो जी डी सोंधी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको सही मिलान करना है। ए है 1924 पेरिस, यानी 1924 का ओलंपिक कहाँ हुआ था? पेरिस फ्रांस में हुआ था, ये तो राइट है। बी है 1936 बर्लिन जर्मनी, ये भी राइट है। उन्नीस सौ सी है 1932 लॉस एंजलिस अमेरिका, ये भी राइट है। एंड घ है 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड। ठीक है, तो इसका 1 2 3 4 लगातार हो जाएगा, सभी राइट हैं, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पहली बार कला प्रतियोगिता को किस ओलंपिक में सम्मिलित किया गया? तो दोस्तों पहली बार कला प्रतियोगिता को 1912 स्टॉकहोम में, स्टॉकहोम स्वीडन में सम्मिलित किया गया। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंटिंग व ड्राइंग को किस वर्ष ओलंपिक पुरस्कार में बाहर कर दिया गया? तो दोस्तों 1912 से 1948 तक बस इसको ओलंपिक में खेला गया, उसके बाद उन्नीस सौ उनचास को इसको ओलंपिक पुरस्कार की श्रेणी से बाहर कर दिया गया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक में पहली बार डोपिंग के खिलाफ शपथ दिलाई गई? तो डोपिंग के खिलाफ पहली बार कब शपथ दिलाई गई दोस्तों? 2000 सिडनी ओलंपिक में। और किसने शपथ लिया था डोपिंग के विरुद्ध पहली बार? ऑस्ट्रेलिया के रेचेल हॉके, जो ऑस्ट्रेलिया की महिला हॉकी दल की कप्तान थी, उन्होंने पहली बार डोपिंग के विरुद्ध शपथ लिया था। जबकि दोस्तों ओलंपिक में शपथ की शुरुआत कब हुआ था? 1920 में हुआ था, ठीक है, 1920 के एंटवर्प ओलंपिक में। और डोपिंग के विरुद्ध शपथ सबसे पहले कब दिलाई गई? सिडनी ओलंपिक 2000 में। किसने लिया था? ऑस्ट्रेलिया के रेचेल हॉके ने, जो ऑस्ट्रेलिया की महिला हॉकी दल की कप्तान थी, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय ओलंपिक संघ आईओए में उपाध्यक्ष के पद कितने होती हैं? तो यहाँ पे 9 उपाध्यक्ष के पद होते हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट है, साई की कार्यकारिणी बैठक के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो इसके कार्यकारिणी अध्यक्ष के बैठक होते हैं, कौन होता है दोस्तों? तो इसके कार्यकारी बैठक के अध्यक्ष होते हैं मानव संसाधन मंत्री, ठीक है, मानव संसाधन मंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साई की आम सभा का सदस्य किसे बनाया जाता है? तो साई के आम सभा का सदस्य होते हैं प्रधानमंत्री, ठीक है, प्रधानमंत्री इसके आम सभा के सदस्य होते हैं। जैसे कि दोस्तों साई यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना 1985 में हुआ था और यह खेल मंत्रालय, युवा मामले और खेल मंत्रालय के अधीन होता है और इसका मुख्यालय दिल्ली में है। और दोस्तों इसका sport authority of India SAI का नाम बदलकर एस आई कर दिया गया है, स्पोर्ट इंडिया अथॉरिटी हटा दिया गया है, इसको ध्यान में रखिएगा। अब एस ए आई के स्थान पर एस आई होता है। नेक्स्ट है केंद्रीय सरकार, नेक्स्ट है साई यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का दक्षिणी केंद्र का मुख्यालय कहाँ है? तो दक्षिणी केंद्र का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? बेंगलुरु में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। जैसे कि दोस्तों साई के छह क्षेत्रीय केंद्र हैं जिसका मुख्यालय जैसे कि दक्षिणी केंद्र बेंगलुरु, पूर्वी केंद्र कलकत्ता, उत्तरी केंद्र चंडीगढ़, केंद्रीय केंद्र दिल्ली, पश्चिमी केंद्र गांधीनगर और उत्तर पूर्वी केंद्र इम्फाल है। और इसके दो उप केंद्र हैं, औरंगाबाद और गुवाहाटी, जो पश्चिम क्षेत्र का प्रशिक्षण केंद्र है।
ठीक है, एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय सरकार फिजिकल एजुकेशन कमेटी, जिसको ताराचंद कमेटी कहा जाता है, उसको कब बनाया गया? दोस्तों ताराचंद कमेटी को 1948 में बनाया गया। कब बनाया गया? 1948 में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। और दोस्तों ताराचंद कमेटी के सिफारिश पर ही Lakshmibai college of physical education की स्थापना किया गया, इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल डिसिप्लिन स्कीम एनडीएस कब प्रारंभ किया गया? तो दोस्तों इसको उन्नीस सौ चौवन में जेके भोसले द्वारा प्रारंभ किया गया, उन्नीस सौ चौवन में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट है, राजकुमारी अमृत कौर कोचिंग स्कीम कब प्रारंभ किया गया? तो इसको उन्नीस सौ तिरपन में प्रारंभ किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल फिटनेस कॉर्प्स को कब बनाया गया? या नफसी नेशनल फिटनेस कॉर्प्स इसको कब बनाया गया? तो इसको उन्नीस सौ पैंसठ में बनाया गया, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायोली एक्सप्रेस किस महिला खिलाड़ी को कहा जाता है? जैसा कि आप सबको पता है पीटी उषा को पायोली एक्सप्रेस बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यायाम विशारद कब प्रारंभ किया गया? दोस्तों व्यायाम विशारद उन्नीस सौ चौबीस में प्रारंभ किया गया, पांच सप्ताह का एक कोर्स था व्यायाम विशारद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंजरू समिति की स्थापना किस सन में की गई? तो कुंजरू समिति की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में किया गया। कब किया गया? उन्नीस सौ उनसठ में कुंजरू समिति की स्थापना हुआ था। तो दोस्तों ये था आज के questions. Next questions next video में होगा। तो दोस्तों बने रहिए इसी प्रकार सिलेबस के अकॉर्डिंग एमसीक्यूज क्वेश्चंस पाने के लिए एंड सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी थियोरेटिकल टॉपिक समझने के लिए एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हंड्रेड से ज़्यादा अपलोड कर दिए गए हैं वीडियो, तो उन सब का प्रैक्टिस करते रहिए और बने रहिए रेगुलर बेसिस पे मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।